हेलो बच्चों, मैं प्रिया राठौर आपके लिए लेकर आई हूँ आज का वीडियो। और इस वीडियो में हम करने वाले हैं जो हमारा इंपॉर्टेंट चैप्टर चल रहा है उसका लेक्चर नंबर वन, और वो है पादपों में श्वसन यानी कि Respiration in Plants. और उसका आज हम इंपॉर्टेंट पॉइंट देखने वाले हैं और इसके बाद थोड़ा सा काम इजी लगेगा आपको। वैसे तो ये भी इजी है अगर एक बार आप समझ लेंगे तो। तो चैप्टर फ्लो आपको पता ही है, लेक्चर फ्लो में आज हम क्रेब्स चक्र यानी कि Krebs Cycle करने वाले हैं। इसी को हम ट्राई कार्बोक्सिलिक चक्र भी कहते हैं, टीसीए साइकिल। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा हमने डिस्कस किया था। तो टीसीए साइकिल क्यों कहते हैं इसको, रीजन है इसका ट्राई कार्बोक्सिलिक अम्ल चक्र, क्योंकि इसमें तीन कार्बोक्सिलिक ग्रुप जुड़े होते हैं। जो पहला कंपाउंड बनता है सिट्रिक अम्ल, अभी हम देखेंगे, उसमें तीन कार्बोक्सिलिक जो है जुड़े होते हैं, साथ ही इसमें कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी साथ में, तो इसीलिए भी इसको ट्राई कार्बोक्सिलिक चक्र कहा जाता है। ठीक है, टीसीए साइकिल दोनों नाम आपको याद रखने हैं, पहले भी हमने ये देखा है। और ये कहाँ हो रही है ये भी आपको ध्यान रखना है। फिर से मैं कहूंगी फोटोसिंथेसिस और Respiration को मिक्स मत करिएगा। फोटोसिंथेसिस ग्रेना और कोशिका द्रव्य का मैटर है। ठीक है, श्वसन की जब हम बात करेंगे तो कोशिका द्रव्य और माइटोकॉन्ड्रिया आ जाएगा यहाँ पे। कई बच्चे प्रकाश श्वसन में बहुत ही मिक्स कर देते हैं, उन्हें नहीं पता होता, प्रकाश में, प्रकाश वाले में लिखाते हैं वो माइटोकॉन्ड्रिया, जबकि माइटोकॉन्ड्रिया श्वसन का पार्ट है। ठीक है, तो माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में होने वाली ये घटना है, ये बात हम पहले देख चुके हैं। कहाँ हो रही है ये, मैट्रिक्स में हो रही है। किसके मैट्रिक्स में, माइटोकॉन्ड्रिया के। ग्लाइकोलाइसिस कहाँ हो रही थी, कोशिका द्रव्य के अंदर हो रही थी। उधर अगर हम प्रकाश संश्लेषण की बात करें तो वहां पे वो थैलेकॉइड्स के अंदर हो रही थी, क्लोरोप्लास्ट के अंदर। ठीक है, क्लोरोप्लास्ट की कहानी आती वो। तो यहाँ पे बहुत कंफ्यूजन होता है, इसलिए इस बात को अभी से क्लियर करके रखें कि कौन सी चीज कहाँ हो रही है। ठीक है, बीच वाला जो प्रोसेस था, लिंकिंग स्टेप जो हमने कल पढ़ा था, वो कोशिका द्रव्य में हो रहा था। उसी से पायरुविक अम्ल को हमने एक नया रूप दिया, यानी कि एसिटिल कोएंजाइम में बदला। और अब ये एसिटिल कोएंजाइम कहां पर आ चुका है, माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में आ चुका है। उसको परमिशन मिल गई है अंदर आने की, पास मिल गया है। अब ये अंदर आया है तो कुछ कमाल दिखाएगा, यानी कि जिसके लिए हम श्वसन करने वाले हैं वो चीज तो हमें अब लेनी है, अब सारा वसूलना है हमें, जितनी एटीपी है, जितने एनएडीएच है, सब वसूलने हैं, तो वही काम हम करने वाले हैं।
टीसीए चक्र का प्रारंभ एसिटिल समूह के ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल OAA तथा जल के साथ संघनन से होता है और सिट्रिक अम्ल का निर्माण होता है। और इसीलिए इसीलिए इसका एक और नाम है सिट्रिक चक्र भी कहते हैं इसको। तो एक और नाम यहाँ पे लिख दो, सिट्रिक चक्र। क्यों सिट्रिक चक्र कहते हैं? क्योंकि पहला स्टेबल कंपाउंड, हमेशा हमने जितने भी साइकिल पढ़े, जितने भी जो अभी तक हम पढ़ते आए हैं टर्म्स, उनमें आपने देखा स्टेबल कंपाउंड के नाम पे भी उनको नाम दिया हुआ है, है ना, जैसे C three C four photosynthesis के अंदर पढ़ा। यहाँ पे इसको सिट्रिक चक्र भी कहते हैं। हम इसके साथ नाइंसाफी कैसे कर सकते हैं? तो यहाँ पे पहला कंपाउंड क्या बनता है? स्टेबल कंपाउंड सिट्रिक अम्ल बनता है, इसीलिए इसको सिट्रिक चक्र भी कहा जाता है। ये भी बात आपको याद रखनी है। कैसे बनता है कि जो एसिटिल कोएंजाइम हमारे बाहर से आया है, कहां से? कोशिका द्रव्य से, माइटोकॉन्ड्रिया में जैसे ही उन, उसकी एंट्री हुई तो उसका भव्य स्वागत किया गया। और स्वागत के अंदर क्या किया हमने, उसको पानी पिलाया पहले तो, तो लो पानी पिला देते हैं, ये जल आ गया यहाँ पे। और हमारे यहाँ नाश्ता सर्व करते हैं यहाँ पे, तो भाई काम ही रासायनिक हो रहा है तो रासायनिक चीजें सर्व करेंगे। तो हमने यहाँ पे उसको ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल खिलाया कि लो साथ में पानी और ऑक्जेलिक अम्ल। वैसे तो ऑक्जेलिक एसिड जो है लिक्विड होता है, पर अभी हम ये मान लेते हैं हमने इसको नाश्ता पानी करवाया, ठीक है। तो ऑक्जेलो एसिटिक अम्ल मिलाया, उससे हमारे पास एक नया कंपाउंड बन गया है और वो है सिट्रिक अम्ल, ठीक है। इसीलिए इसको सिट्रिक साइकिल यानी कि सिट्रिक चक्र भी कहते हैं। तो तीन नाम हो गए हैं इसके ऑलरेडी। यह अभिक्रिया सिट्रेट सिंथेसिस एंजाइम द्वारा होती है तथा कोएंजाइम का एक अणु मुक्त होता है। भाई जो कोएंजाइम पायरुविक अम्ल को जो हम सजा सुजू के लाए थे कोएंजाइम बना के, वो कोएंजाइम रिलीज हो जाएगा जैसे ही सिट्रिक अम्ल बनेगा। और सिट्रिक अम्ल किस एंजाइम की उपस्थिति में बनता है, तो यहाँ पे आपको ज्यादा एंजाइमों में उलझना नहीं है, एक एंजाइम आप याद रखें सिट्रेट सिंथेसिस। वैसे तो इसके भी सारे एंजाइम है, लेकिन एनसीईआरटी नहीं देती, ग्लाइकोलाइसिस में भी एंजाइम्स नहीं दिए थे, लेकिन फिर भी मैंने आपको बता दिए थे, हालांकि उस पर कभी कोई क्वेश्चन आया भी नहीं है, लेकिन जस्ट एक नॉलेज के हिसाब से। अब यहाँ पे क्या है, आप ऑलरेडी इतने कंफ्यूज रहेंगे तो एक एंजाइम आप लर्न कर लो, सिट्रेट सिंथेसिस, ये सिट्रिक अम्ल बनाएगा, नाम ही बता रहा है इसका। और सब एंजाइम्स के नेम इसी तरह होते हैं जैसे हमने ग्लाइकोलाइसिस में देखे, या तो प्रोडक्ट पे या फिर सबस्ट्रेट के नाम पे रखे होते हैं, ठीक है। चलो तो अब इस साइकिल को शुरू करते हैं। शुरू करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा भाई, सिट्रेट आइसोसिट्रेट का समावयवी होता है, ये बात आप ध्यान रखेंगे। आइसोसिट्रेट भी कहते हैं इसको, आइसोसिट्रेटम भी कहते हैं। आइसोसिट्रेट ज्यादा रियल है, अच्छा है नाम है। अब क्या है, आपकी बुक में दो तीन जगहों पे शब्द खा लिए गए हैं, उन शब्दों को मैं आपको बताऊंगी, इसीलिए इस क्लास को मिस नहीं करना है। पहली बात तो है ना, इधर उधर की बातें छोड़ के थोड़ा सा क्लास में आ जाओ। हाय हेलो आईडी वाईडी एक्सचेंज बाद में भी हो जाएगी, अभी पहले क्लास ले लो। एनसीईआरटी में दो तीन जगह झोलमाल करा हुआ है, आपको एनसीईआरटी का डायग्राम भी बता देंगे। और फिर से मैं सोचती हूँ, बोलती हूँ कि भाई जैसे भी आपके स्कूल में इसको कराया जा रहा है, क्योंकि भाई इलेवेंथ क्लास में स्कूल की दादागिरी चलती है, तो आपके स्कूल टीचर आपको जैसे करवाएं वैसे कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ क्या क्या इसके बीच में होता है। और मैं जो बता रही हूँ उसके अलावा भी इसमें प्रोडक्ट बनते हैं, लेकिन हमारे लिए इतना जानना बहुत है नीट के हिसाब से और क्लास इलेवेंथ के हिसाब से, ठीक है। चलो सबसे पहले क्या होगा, एसिटिल कोएंजाइम आ चुका है। कहाँ आ चुका है? माइटोकॉन्ड्रिया के मैट्रिक्स में। तो मैं यहाँ पे साइड में लिख देती हूँ माइटोकॉन्ड्रिया मैट्रिक्स, उसके अंदर की कहानी देख रहे हैं। अब देखते हैं ये बोर्ड कितना बड़ा साइकिल ले पाता है, वैसे तो बन जाना चाहिए। एसिटिल कोएंजाइम, कौन? एसिटिल कोएंजाइम, ठीक है। वो आया, जैसे एंट्री हुई तो हमने इसको क्या खिलाया क्या पिलाया। देखो एसिटिल कोएंजाइम में कितने कार्बन है? एसिटिल कोएंजाइम में दो कार्बन है, ये बात याद रखेंगे। ये सारे कार्बन जो मैं आपको बताती हूँ, पिछली क्लास में भी बताया, ये सब याद रखने की चीजें हैं। वैसे इजी है, स्टेप बाय स्टेप अगर आप चीजें याद रखोगे तो हो जाएंगे। दो कार्बन लेके आया था ये अपने पास। अब इसको हमने नाश्ता पानी कराया, किसका? एक तो हमने इसमें मिला दिया है ओ ए ए, ठीक है, एसिटिल ऑक्सिलो एसिटिक एसिड। पूरे पूरे नाम में नहीं लिख पाऊंगी क्योंकि बोर्ड में जो जगह है उसकी भारी कमी पड़ी हुई है, साइड में कहीं लिख देंगे। ओ ए ए ये हमने इसमें मिलाया, किसके अंदर? एसिटिल कोएंजाइम के अंदर। साथ में हमने इसको पानी भी पिलाया, ये पानी पिला दिया। क्या हुआ? ऑक्सिलो एसिटिक एसिड में चार कार्बन होते हैं, ये बात आपने प्रकाश संश्लेषण में पढ़ी है। देखो प्रकाश संश्लेषण और श्वसन के कंपाउंड बिल्कुल सेम सेम से हैं। वहां पे भी पीजीए आया था, ऑक्सैलो एसिटिक एसिड यहाँ पे आ गया, प्रकाश संश्लेषण में भी आया था। तो वहां से आपको याद होगा कि चार कार्बन वाला कंपाउंड बनता है, इसीलिए हम उसको सी फोर साइकिल कहते हैं, है ना। तो ये चार कार्बन आपको याद रहेगा। चार कार्बन मिले, दो कार्बन यहाँ थे, कितने हो गए? चलो कैलकुलेशन करो भाई, कितने कार्बन हो गए? छह कार्बन, सही गिन रही हूं मैं, तो छह कार्बन हो गए। छह कार्बन वाला एक कंपाउंड हमारे सामने आएगा जिसका नाम है सिट्रिक एसिड।
सिट्रिक अम्ल, और इसी के नाम पर जो है इस साइकिल का नाम भी पड़ा हुआ है। अब इसके बीच में एक और कंपाउंड बनता है, वो एक और कंपाउंड मैं येलो से लिखूंगी क्योंकि आपकी एनसीईआरटी में तो नहीं दिया है, लेकिन पूछने वाला क्वेश्चन है। आइसोसिट्रेट, आइसोसिट्रेट या आइसोसिट्रिक एसिड भी लिख सकते हो, ये बनता है। ये एनसीईआरटी के अंदर नहीं दिया हुआ है, लेकिन ये बनता है। ये मध्यस्थ है, अनस्टेबल है, अन, मतलब अस्थायी होता है, इसीलिए हम इसको शायद एनसीईआरटी नहीं कहती, लेकिन और भी कंपाउंड है जो एनसीईआरटी में नहीं लिखे हुए है ना। इस साइकिल में काफी कंपाउंड बनते हैं। अगर आप कोई ग्रेजुएशन की बुक उठा लेंगे, जैसा कि आप उठाते हैं हमेशा, गाइड उठा लेते हैं, फिर उसमें भयंकर वाला डायग्राम दे रखा है Krebs Cycle का, बहुत सारी चीजें बना रखी है उसमें, लेकिन हमें क्लास इलेवेंथ के हिसाब से चलना है। आइसोसाइट्रिक एसिड बनता है, लेकिन ये कुछ समय के लिए बनता है, है ना, और कुछ समय के बाद ये क्या होता है, किसमें परिवर्तित हो जाता है, एक और कंपाउंड में, जिसको हम कहते हैं alpha keto glutaric acid, glutamic acid. कितने कार्बन है अभी? छह चल रहे हैं, सुनते जाना, छह कार्बन इसमें भी है, पर ये तो अस्थायी है। अब क्या होता है, छह कार्बन में से एक कार्बन डाइऑक्साइड निकल लेती है, बच के भाग जाती है वो जेल तोड़ के, ये कार्बन डाइऑक्साइड निकली। अब इसमें कितने कार्बन हो गए, छह कार्बन थे, एक निकल गया, पांच कार्बन का कंपाउंड बन गया ये ये अकेला पांच कार्बन का कंपाउंड है। अब चार की बारी आ जाएगी, ठीक है, सिर्फ ये दो छह है, इधर से ये पांच है, अब चार चार चलेंगे, अब ज्यादा कार्बन के बारे में चिंता नहीं करनी है। अल्फा ग्लूटोग्लूटारिक एसिड जो होता है वो क्या करता है, फिर से किस में बदलता है, सक्सिनियाल एसिड में बदलता है, सक्सीनाइल अम्ल। इंपॉर्टेंट चीज जो अब मैं बोलने वाली हूं उसको ध्यान से सुने, यहां पे भी कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी। अब देखो याद कैसे करोगे इसको, ये अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड है, कीटो, कीटो से काट रहा है। अब ये काट रहा है, लेकिन क्या काट रहा है, ये कार्बन डाइऑक्साइड, तो इसके दोनों तरफ धुआं ही धुआं है। किसके दोनों तरफ धुआं धुआं है, कार्बन डाइऑक्साइड से धुआं होगा, दोनों तरफ धुआं है इसके, उधर भी धुआं है उधर भी धुआं है। तो ये carbon dioxide alpha ketoglutaric acid के पहले भी बनेगा और सक्सिनिल अम्ल के पहले भी निकलेगा, दोनों साइड कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है। लेकिन जब भी कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी, जब भी कार्बन डाइऑक्साइड निकलेगी, यहां पे आपके जो है एनएडीएच भी साथ में निकलेगा। तो यहां पे इंपॉर्टेंट चीज आने वाली है, क्या यहां पे क्या हो रहा है, NAD जो है किसमें बदलेगा, NADH2। ये NADH2 ही हमारा ऊर्जा का स्रोत है, इसी से ऊर्जा निकालनी है। NADH2 काउंट करने हैं, पहला NADH निकल चुका है। जहां यहाँ पे भी सेम चीज होगी, NADH किसमें बदल जाएगा, NAD किसमें बदल जाएगा, NADH2। इसी से हम ऊर्जा निकालेंगे, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरीकरण ETC में इसको भेजेंगे, उसके बाद ATP निकालेंगे, ठीक है। चलो, तो इसके दोनों तरफ आपको दो चीजें निकालनी है, एक तो कार्बन डाइऑक्साइड निकालनी है और NADH निकालना है, ठीक है, दोनों बात हो जाएगी। इसके दोनों तरफ धुआं ही धुआं है, धुआं के साथ क्या निकल रही है, एनर्जी निकल रही है, लेकिन वो एनर्जी डायरेक्ट नहीं है, आपको NADH के फॉर्म में मिलेगा, जिसको आपको इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में जाके ATP बनाने पड़ेंगे। एक NADH से कितने ATP बनते हैं बताया है पहले क्लास में, ग्लाइकोलाइसिस में भी बताया है, जरा बताओ कितने ATP निकलते हैं एक NADH से। अब क्या होता है, सक्सिनिल, सक्सिनाइल कोएंजाइम, ये भी बड़ा खतरनाक प्राणी है, इससे भी रहा नहीं जाता। ये कहता है मैं डायरेक्ट किस में बदलूंगा, सक्सिनिक एसिड में बदलूंगा, सक्सिनिक अम्ल में बदल जाता है ये। देखो सिमिलर से नाम है, सक्सिनाइल से सक्सिनिक अम्ल। इसमें कितने कार्बन है, देखो एक कार्बन यहां से निकल गया, पांच हो गए थे, एक कार्बन यहां से निकल गया, चार कार्बन वाला कंपाउंड बन रहा है, ये भी चार कार्बन वाला कंपाउंड है। लेकिन जब कोई चीज बनेगी तो ऐसे तो बनेगी नहीं, यहाँ पे एक और चीज निकलने वाली है जिसको हम कहते हैं जीटीपी। जीटीपी, जीडीपी से जीटीपी बनेगा। अब ये जीडीपी जीटीपी क्या है, जैसे एटीपी होता है वैसे ही जीटीपी भी होता है, गुआनिन डाइफॉस्फेट, ठीक है। ये डायरेक्टली एटीपी दे देता है, इसको ईटीसी में भेजने की जरूरत नहीं है। जो भी चीज देखो, एक चीज मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट चीज समझा रही हूं, इसको सुनो। हम जो भी ये साइकिल चला रहे हैं, एनर्जी उत्पन्न कर रहे हैं, एक तो हमें डायरेक्टली एटीपी मिल रही है, जैसे यहाँ पे डायरेक्टली एटीपी मिल जाएगी, ये जीटीपी क्या करेगा, डायरेक्टली एटीपी दे देगा। लेकिन कुछ हमें एनएडीएच और एफएडी भी आने वाला है, एफएडीएच के रूप में जो चीजें मिलती है वो डायरेक्टली एटीपी नहीं देती, उसको हम कह रहे हैं कि हमें उसे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन में जाके उसे एटीपी छीनने पड़ेंगे, निकालने पड़ेंगे। तो उसी को हम क्या कहते हैं, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरीकरण कहते हैं, जो कि आपके बुक के अंदर इतनी बड़ी बड़ी हेडिंग लगी हुई है, ऑक्सीडेटिव फॉस्फोरीकरण। वो क्या है, एनएडीएच और एफएडीएच से एटीपी निकालने की तरकीब है, ईटीसी जो इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन करेंगे, वही ऑक्सीडेटिव फास्फोरीकरण है, उस प्रक्रिया को ही ऑक्सीडेटिव फास्फोरीकरण कह रहे हैं।
ठीक है, तो ये तो बाद में निकलेगी, ये डायरेक्टली निकल जाती है, इसको ईटीसी में भेजने की जरूरत नहीं है। ये अपना सिंपल सोबर इंसान है, इसको बेटा कहते हैं सबस्ट्रेट एनर्जी कहते हैं इसको। जैसे इसको ऑक्सीडेटिव एनर्जी कहते हैं ना, क्योंकि ये ईटीसी में जाएगा, इसको सबस्ट्रेट एनर्जी भी कहते हैं क्योंकि डायरेक्टली दे देता है ये। यहां से एक जीटीपी निकला, कहानी हो गई पूरी। अच्छा, इधर से कोएंजाइम बाहर निकल रहा है, ये बताने की पहले ही बोल दे हैं, को कोएंजाइम जो है बाहर निकल चुका है यहाँ पे, ठीक है। सक्सीनिक एसिड जो है, यहाँ पे फिर आपकी बुक ने एक नंबर एक चीज खाई हुई है जो मैं लिखने वाली हूँ, वो है फ्यूमेरिक एसिड। अब फ्यूमेरिक एसिड जब बनेगा तो ये भी ऐसे ही नहीं बनता, ये कुछ और रिलीज करता है और वो है एफ ए डी से F A D H two. इसको याद करना आसान है। आपको क्या याद करना है भाई, फ्यूमेरिक बदल रहा है तो एफ वाली चीज बन रही है तो एफ वाली चीज निकलेगी, एफ वाली चीज, फ्यूमेरिक में एफ आ रहा है, एफ वाली चीज बन रही है तो एफ वाली चीज निकालनी है, याद हो जाएगा। हम, मैंने भी ऐसे याद रखा, मुझे कोई भगवान ने वो वरदान नहीं दिया है कि जो है जैसे कि मैं कह देती हूँ बुक रख लो और याद हो जाए, ट्रिक बना के याद करा हुआ है ना, ऐसे ही कि एफ वाली चीज बनाई है तो एफ वाली चीज निकालनी है। अब एफ वाली चीज क्या निकालनी है, यहाँ पे एनएडीएच निकाल रहे हैं, वहां एफएडीएच निकाल दो, क्या बिगड़ रहा है आपका, एनए को एफए कर दो, इसको भी खुश कर दो। अब क्या हो रहा है, फ्यूमेरिक एसिड से एक और चीज बदल रही है जो आपकी बुक में डायरेक्टली दे रखा है, और वो है मैलिक एसिड, ठीक है, मैलिक एसिड, मैलिक अम्ल। आपकी बुक में सिर्फ ये मैलिक अम्ल दे रखे हैं, इसको खा गया है बुक वाला, शायद इसको भी खा गया है और इसको भी खा गया है। ये दो तो खाए हुए ही हैं जो मैंने येलो से लिखे हैं, इसका मुझे ध्यान नहीं, अभी देखते हैं डायग्राम को, खाया है कि नहीं खाया, कितनी भूख लगी है। मैलिक एसिड बना, ये सब चार कार्बन के हैं, ठीक है, ये भी चार कार्बन का है, ये भी चार कार्बन का है, और इससे अब ये बन जाएगा वापस, क्योंकि भाई हमें वापस साइकिल चलाना है ना, साइकिल तो चलाना है, ये साइकिल चलेगा, कितनी बार चलेगा ये साइकिल, जरा बताओ कितनी बार चलेगा ये साइकिल? दो बार, क्योंकि हम ग्लाइकोलाइसिस से कितने पायरुविक अम्ल बना के लेके आए हैं, दो लेके आए हैं, तो ये चक्र कितनी बार चलेगा, टू टाइम्स चलेगा। ये चीजें ध्यान रखो, दो बार चलेगा भाई, एक पायरुविक अम्ल, दो पायरुविक अम्ल है ना ग्लाइकोलाइसिस से, ये बात मैं कब से रटवा बोलती इसीलिए आती हूँ बार बार, दो बन रहे हैं, दो बन रहे हैं, दो बन रहे हैं। अभी ये दो एक बार में एक ही पायरुविक अम्ल का साइकिल चलेगा ना, तो दो पायरुविक अम्ल तो ये दो बार चलेगा, टू टाइम्स चलना है इस साइकिल को। ग्लाइकोलाइसिस में एक ही बार चल रहा है, लेकिन वहां बीच में जाके दो अणु हो जाते हैं, इसलिए दो पायरुविक अम्ल बनते हैं। एसिटिल कोएंजाइम भी दो बार बनेगा क्योंकि दो पायरुविक अम्ल है, और वापस जब दो एसिटिल कोएंजाइम बनेंगे तो ये वाला भी दो बार चलेगा। ठीक है, दो बार चलता है। क्या है ये? टी सी ए चक्र। अब सारे नाम तो मैं नहीं लिख पाऊंगी, इतनी तो जगह भी नहीं है। टी सी ए चक्र। अब देखो फ्यूमेरिक, जब फ्यूमेरिक जैसे तुच्छे इंसान से हमने एफईडी निकाल ली तो फिर मैलिक अम्ल तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी फोटोसिंथेसिस में आया हुआ है, इसलिए बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, इसमें बहुत सारे नाम कॉमन है। तो जब मैलिक अम्ल जो कि हमारा इतना पुराना संबंधी है, फोटोसिंथेसिस से पढ़ के आ रहे हैं, उसको कुछ नहीं देंगे तो उसको भी देंगे। वो कहेगा तूने एफएडी निकाला है, मैं एनएडीएच निकालूंगा, तो ये कहता है चलो निकालो भाई, ये लो। यहाँ पे एक और एनएडी हमें मिला है, N A D H two. कितने N A D H two हो गए? काउंटिंग, एक, दो और ये तीसरा। ठीक है, एफएडी कितना निकल रहा है? एक ही निकल रहा है। जीटीपी कितना निकल रहा है? एक ही निकल रहा है। अब फिर से पुरानी बातों पे जाती हूं मैं। एक एनएडी से, एक एनएडीएच से, एक एनएडीएच से तीन एटीपी मिलते हैं। उसी प्रकार एक एफएडीएच से दो एटीपी मिलते हैं। ये बात आपको ध्यान रखनी है। और जीटीपी से तो एक ही एटीपी मिलेगा, डायरेक्टली बना देता है ये। अब इसको हमें कहीं भेजने की जरूरत नहीं क्योंकि ये डायरेक्टली एटीपी बना देता है। इनको भेजना पड़ेगा आगे के स्टेप में, ईटीसी में भेजना पड़ेगा इसको, electron transport chain for oxidative फॉस्फोरीकरण, ठीक है, उस प्रक्रिया को जो हम कह रहे हैं वहां पे इन दोनों को भेजना पड़ेगा। कैलकुलेशन पे आ जाओ। दो पायरुविक अम्ल थे तो दो एसिटिल कोएंजाइम बने, दो एसिटिल कोएंजाइम बने तो ये साइकिल दो बार चलेगा। एक चक्र में, एक चक्र में कितने एनएडीएच बन रहे हैं? काउंटिंग हो गई पूरी, एक, दो, तीन, तीन NADH2 एक चक्र में बन रहे हैं। N A D H two. कितने चक्र चलेंगे? दो बार, तो दो एनएडीएच छह हो गए, छह एनएडीएच, ठीक है। एफएडीएच कितने मिलेंगे? एक चक्र में एक एफएडी मिल रहा है तो दो में दो मिलेंगे। और जीटीपी कितने मिलेंगे? वो भी दो मिलेंगे, इंटू टू।
समझ में आई कुछ बात? अब एटीपी की कैलकुलेशन करो। ग्लाइकोलाइसिस की कैलकुलेशन में बता के आई हूँ, ग्लाइकोलाइसिस में कितने एटीपी मिल रहे हैं, एनएडीएच और दोनों एटीपी मिला के कितने एटीपी मिल रहे थे हमें वहां पे, आठ। इससे पहले जो लिंकिंग स्टेप था उसमें कितने एटीपी मिल रहे थे, दो एनएडीएच मिल रहे थे, क्योंकि दो बार चला था तो छह एटीपी मिल रहे थे, ये याद है। इसकी एटीपी की गणना करो। अभी मैंने कहा एक एनएडीएच से तीन एटीपी मिलते हैं तो छह एनएडीएच से कितने एटीपी मिलेंगे? आपने कहा अट्ठारह, छह अट्ठारह, ठीक है। एक एफएडी से दो एटीपी मिलते हैं तो दो एनएडीएच से कितने एटीपी मिलेंगे? चार। और जीटीपी तो दो ही है, तो जीटीपी से तो डायरेक्टली दो एटीपी मिल जाएंगे। कितने हो गए? 24। मैथ सही है मेरी, दो बाईस और दो चौबीस, चौबीस एटीपी मिलेंगे दो बार Krebs Cycle चलने पर। एक बार में बारह, दूसरी बार में बारह, है ना। इन शब्दों पे बहुत ध्यान दिया करो, हो सकता है आपको पूछे ही नहीं कि क्रैब, आपको अगर जनरल पूछता है Krebs Cycle में कितने एटीपी मिलते हैं तो आप बोलोगे चौबीस। आपको अगर ये पूछता है Krebs Cycle में एक चक्र में कितने मिलते हैं तो फिर आपको थोड़ा दिमाग दौड़ाना पड़ेगा, बारह ही मिलेंगे क्योंकि ये दो चक्र की बात हो रही है, ठीक है। चौबीस एटीपी हमने कमा लिए हैं, आठ ग्लाइकोलाइसिस में कमाए थे, कितने हो गए? चौबीस और आठ कितने? चौबीस और आठ बत्तीस। और छह कहां पे मिल रहे हैं? वो लिंकिंग स्टेप पे। कितने हो गए? बत्तीस और छह अड़तीस, आ गए अड़तीस। शुरुआत में बोला था अड़तीस एटीपी मिलेंगे, हो गए, मतलब कहानी का एंड होने वाला है। लेकिन वो ट्विस्ट जो मैं आपको बताने वाली हूँ कि एनसीईआरटी थर्टी सिक्स क्यों लिख रही है, वो अभी चलेगा थोड़ा लंबा, उसको बाद में खोलेंगे उस राज को, ठीक है। राज को राज ही रहने दो अभी, ठीक। समझ में आई बात? अब इसको याद कैसे करना है मैडम, आपने तो पढ़ा दिया, हमें तो याद ही नहीं होगा। अब ये नाम तो आपको याद करने पड़ेंगे, चाहे तो कैसे याद करो। वैसे तो इजी है, देखो अगर एनसीईआरटी के हिसाब से लोगे तो सिर्फ ये, ये, ये और ये याद करना है, ये बाकी के तीन एक्स्ट्रा लिखा है। कैसे याद करोगे भाई? सिट्रिक एसिड, सिट्रिक से बनता है isocitric, alpha ketoglutaric acid, succinyl, succinic acid, fumaric acid, malic acid और फिर से ऑक्सैलो एसिटिक एसिड बन गया।
क्वेश्चन यहाँ पे ये बनता है कि एसिटिल कोएंजाइम को सबसे पहले कौन ग्रहण करता है, तो ऑक्जेलो एसिटिक एसिड ग्रहण करेगा, है ना। इसी और इसके मिलने से ही सिट्रिक एसिड बन रहा है, ये भी तो बाद में बनेगा। ग्रहण कौन करता है? ऑक्जेलो एसिटिक एसिड, ये बात आपको ध्यान रखनी है। दूसरा, एडीपी कहां कहां निकलेंगे, एनएडीपी सॉरी एनएडीपी कहां निकलेंगे, उसके लिए मैं आपको ट्रिक बता देती हूँ, जैसे मैंने याद कर रखी है। अब आपको याद इस तरह से हो या नहीं हो वो आपकी हेडेक है, मैं अपना काम कर लेती हूँ। देखो मैंने क्या याद कर रखा है, I star alpha star M star. ये स्टार का मतलब है एनएडीएच। कहां कहां निकल रहा है? एक तो निकल रहा है आइसोसिट्रिक के बाद, ये निकल गया। फिर निकला है अल्फा, अल्फा नाम से हमारे पास क्या है, अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड है, तो अल्फा के बाद एक एनएडीएच निकल रहा है, ठीक है। और फिर निकल रहा है सीधा मेलिक के, ओ यहां पे निकलना चाहिए था, मेलिक के बाद, है ना, इसको सही कर लो, ये यहां पे आएगा, मेलिक के बाद निकलेगा यहां पे, इस जगह पे N A D H two. इसीलिए शॉर्ट ट्रिक बनानी पड़ती है, कभी कभी क्या है गलती से मिस्टेक हो जाती है, तब यहां पे निकलना है, ठीक है। अल्फा पे आई पे निकलना है, आइसोसाइट्रिक अल्फा, अल्फा ग्लूटोग्लूटारिक एसिड के बाद निकलना है और मेलिक के बाद निकलना है। एफएडीपी कहाँ निकलेंगे, तो एफएडी आपको याद रखना है, फ्यूमेरिक बनाना है तो फ्यूमेरिक से पहले एफ वाला एक कंपाउंड निकालना है और वो है एफएडी, ये यहां से याद हो जाएगा। सक्सीनिल और सक्सीनिल के बीच में एक जीटीपी निकाल दो, ये सब चार कार्बन वाले चल रहे हैं, ये अकेला पांच कार्बन वाला है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट भी है दो तीन चीजों से। पहला तो ये अकेला बेचारा पांच कार्बन वाला है, तो आपसे पूछा जा सकता है कि Krebs Cycle में पांच कार्बन वाला कंपाउंड कौन सा है। दूसरा, इसके दोनों साइड धुआं ही धुआं फैला हुआ है, ठीक है, यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड निकल रही है, ये भी आपसे पूछा जा सकता है किसके बाद या किसके पहले कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है, तो आइसो के बाद निकलती है और एक अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड से। अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड और इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसके दोनों साइड एनएडीएच है, ये भी याद हो जाएगा भाई, दोनों साइड निकालनी है एनएडीएच, ठीक है। कैलकुलेशन समझ में आ गई, एक बार में तीन एनएडीएच, एक एफएडी और एक जीटीपी मिल रहा है, तो दो बार में डबल कर लो क्योंकि साइकिल दो बार चलेगा, ठीक है। कैलकुलेशन आपको समझा दी, एक बार फिर से हम चार्ट बनाएंगे इसका, लेकिन अभी थोड़ा सा इसको देख लो। अब आते हैं आपके एनसीईआरटी के डायग्राम की तरफ।
ये देखो, ये है लिंकिंग स्टेप जो हमने कल पढ़ा था। इसमें हमने कहा था NADH निकलेगा, ये निकल चुका है, लेकिन ये साइकिल दो बार चलेगा, मतलब दो NADH निकलेंगे, छह एटीपी। ठीक है, एसिटिल कोएंजाइम बना, एसिटिल कोएंजाइम दो कार्बन का है, ऑक्जेलो एसिटिक एसिड से मिला सिट्रिक एसिड बना। अब देखो यहाँ पे आइसोसाइट्रिक एसिड नहीं बनाया हुआ, डायरेक्ट अल्फा कीटोग्लूटारिक एसिड, लेकिन आपकी तो ट्रिक काम रहेगी क्योंकि हमने कहा अल्फा कीटोग्लूटारिक के दोनों तरफ CO2 निकालनी है, दोनों तरफ NADH निकालना है। ये देखो निकले हुए हैं, चाहे आप आइसोसाइट्रिक एसिड लिखो या नहीं लिखो, और फिर आप देख लेना अपने स्कूल के हिसाब से क्या करवाते हैं आपके टीचर। फिर सक्सिनिक, सक्सिनाइल गायब कर दिया यहाँ से, डायरेक्ट सक्सिनिक अम्ल पांच कार्बन का था। अब यहाँ पे हमने सक्सिनाइल से जब सक्सिनिक अम्ल बनता है तब जीटीपी बनता है, लेकिन इसने सक्सिनाइल लिखा ही नहीं है तो इसको डायरेक्ट ग्लूटामिक के बाद ही जीटीपी निकालना पड़ेगा, बीच वाला पोर्शन नहीं लिखा इसने। लेकिन यहाँ पे नीट में आप फंस जाओगे अगर आपको ऑप्शन में लिखा हो सक्सिनाइल से सक्सिनिक अम्ल के बीच जीटीपी निकलता है और आप लिख दो कि अल्फा ग्लूटो से सक्सिनिक अम्ल के बीच में जीटीपी निकलेगा, तो बात गलत हो जाएगी ना, इसलिए बीच वाला बताना थोड़ा सा जरूरी था, है ना, बीच में एक चीज बन रही है। समझ में आई बात? ठीक है। और इसने लिखा है, एनसीईआरटी ने डायग्राम में शो नहीं किया, लेकिन अगर आप उसके पास वाला पैराग्राफ पढ़ोगे तो उसमें सक्सिनाइल कोएंजाइम, सक्सिनाइल का नाम लिखा हुआ है, आइसोसाइट्रिक का भी लिखा हुआ है, बताया नहीं है। इसको कहते हैं धोखा, हाथी के दांत दिखाने के और और खाने के और। तो इसीलिए हमें बात को ध्यान रखना है कि एनसीईआरटी के डायग्राम अलग चीज बताते हैं, लिखा हुआ अलग होता है, तो दिखावों पे ना जाए, अपनी अकल लगाएं। ठीक है, ऐड देखा ही होगा आपने। तो अभी क्या है, यहाँ पे सक्सिनाइल आएगा बीच में, वहां से जीटीपी निकलेगा, सक्सिनाइल से सक्सिनिक अम्ल बनेगा, सक्सिनिक अम्ल से देखो फिर से गायब यहाँ पे। अब यहाँ पे याद करने में आपको दिक्कत हो जाएगी, एक डायग्राम याद रखो मेरा वाला, उसमें जीवन सुखी हो जाएगा आपका। इसको और उसको दो दो को याद करने जाओगे तो कंफ्यूज हो जाओगे, है ना। मैंने जो आपको बताया है साइकिल, उसको याद रखो क्योंकि लिखा हुआ है वहां पे फ्यूमेरिक एसिड नीचे डिस्क्रिप्शन में डायग्राम के, ठीक है। तो फ्यूमेरिक बनता है, फ्यूमेरिक बनता है तो एफ का कंपाउंड निकालना है आपको, और वो निकालोगे आप एफ ए डी एच। फिर मैलिक, मैलिक से ऑक्जेलिक बन गया वापस, और एक यहाँ पे निकल गया, तीन जगह निकल गया। कहाँ कहाँ, एक तो निकलेगा आई के बाद स्टार, फिर अल्फा के बाद स्टार और मैलिक के बाद स्टार। और बाकी के जो दो चीजें हैं वो आपको याद रखनी है, दो दो। देखो सक्सिनिक, देखो एक और चीज बताती हूँ, एक और ट्रिक बता देते हैं आपको। सक्सिनाइल और सक्सिनिक अम्ल, इसमें सक्सेस वर्ड आ रहा है, सक्सेस, लेकिन ज्यादा सक्सेस इसके पास है नहीं, है ना। इसको एनएडीएच जैसी सक्सेस नहीं मिली, इसको एक जीटीपी मिलता है, ऐसे याद हो जाएगा। दो सक्सेस के बीच में एक जीटीपी निकल रहा है, ये भी सक्सेस सक है, ये भी सक्सेस सक है, सक्सेस है लेकिन दिखावे की सक्सेस, सिर्फ एक एटीपी का फायदा हो रहा है आपको। यहाँ पे फ्यूमेरिक वाला याद करवा दिया आपको, सक्सिनी से फ्यू वाला वर्ड बन रहा है तो फ्यू से एफ वाला चीज आपको बाहर निकाल देनी है। इससे इजीएस्ट अगर आपको कोई अपनी कोई ट्रिक लगानी है तो आप लगा सकते हैं।
ठीक है, तो ये था आपका Krebs Cycle. अब बात कर लेते हैं जो हमें करनी है, जो कि मैंने अभी आपको शॉर्ट में समझाई। क्या कि ग्लाइकोलाइसिस जो है, ग्लाइकोलाइसिस, ग्लाइकोलाइसिस में आठ एटीपी बन रहे हैं। ये आपको अलग से एक टॉपिक दे रखा है श्वसन चार्ट, वो भी बताऊंगी मैं आपको, लेकिन दो तीन बार बताएंगे तब जाके एक बार याद होगा, इसलिए आज भी बता देती हूँ। आठ एटीपी मिले थे हमें ग्लाइकोलाइसिस से। लिंकिंग डिवाइस जो था हमारा, योजक कड़ी है ना, लिंकिंग स्टेप, उसमें हमें कितने एटीपी मिल रहे हैं? छह एटीपी, क्योंकि दो एनएडीएच मिलेंगे, दो बार चलेगा वो साइकिल भी। अब Krebs Cycle की बात कर लेते हैं। Krebs Cycle में हमें कितने एटीपी का फायदा होने वाला है? चौबीस एटीपी, है ना, दो बार चलेगा। हो गए ना बच्चों अड़तीस एटीपी। लेकिन कहानी में ट्विस्ट तो मैं वहां तक लेके जाऊंगी, छत्तीस कैसे आए उसके लिए आपको क्लासेस देखनी पड़ेगी आगे की, ठीक है, क्योंकि हमें श्वसन चार्ट वाला टॉपिक अलग से पढ़ना पड़ेगा। फिर ये श्वसन चार्ट ही है एक तरह का, लेकिन एनसीईआरटी ने उसको अलग से दे रखा है, अलग से भी डिस्कस कर लेंगे। आपको बार बार मैं इसीलिए कैलकुलेशन समझाया जा रही हूँ, क्या कि जब तक हम श्वसन चार्ट पे जाएंगे तो आप कह दो मैम हमें तो पहले से पता है, है ना, ऐसा वाला निकलना चाहिए, इसीलिए बार बार इस चीज को रिपीट करवा रही हूँ। कौन कौन दो बार चलेगा? ये दो बार चलेगा, ये दो बार चलेगा, क्योंकि दो बार पायरुविक अम्ल बना हुआ है, वहां पे दो अणु बन रहे हैं इसीलिए, ठीक है, इसीलिए ये डबल हो जाती है। तो ये था हमारा Krebs Cycle, एनसीईआरटी प्लस जो मैंने आपको ट्रिक बताई उससे आपको याद हो जाए तो बहुत अच्छी बात है, और नहीं हो तो भी करना पड़ेगा, कोई सॉल्यूशन नहीं है इसका, ठीक है, सब्स्टिट्यूशन कुछ भी नहीं है। तो मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, और तब तक के लिए आपको बहुत बहुत रेस्ट, और शायद इसके बाद लाइव क्लास ले लूँ मैं, तो इंतज़ार करो कि लाइव क्लास होती है या नहीं। जहाँ तक मेरी उम्मीद है मंडे को हम लाइव क्लास लेंगे, तो आ जाना सभी। उस वाली लाइव क्लास में तो आए नहीं थे, छठ पूजा चल रही थी आपकी, कोई बात नहीं, अब वाली में आ जाना, जिसके लिए मुझे आप ही, आपने यूट्यूब पे काफ़ी बच्चों ने जो है मैसेज किए, मैम हमें माफ़ कर दो, जैसे कि मैम घर पे आके सबको मार ही रही है, ठीक है। चलो तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए बाय।